तो कैसे हो आप लोग मैं बिल्कुल ठीक हूं आप लोग भी ठीक होंगे और लाइक मेरी फ्रेंड का फीडबैक था ये कि मैं हमेशा ब्लॉग स्टार्ट करती हूं मैं उसके बाद लाएक कुछ भी कम्यूनिकेटिव नहीं होती हूं इसलिए मैंने पूछा कि आप लोग ठीक होंगे बट वो सब बकवास बाते बाद में इंपोर्टन थिंग इस मैं आप सब के लिए इन्फोर्मेशन लेके आई हूं अग्रिकल्टर सेक्टर क्योंकि आप लोगों ने बहुत जादा कमेंट किया था कि अग्रिकल्टर सेक्टर के बारे में बताओ अग्रिकल्टर सेक्टर के बारे में बताओ केरगीवर सेक्टर में तो उन्हों ने मुझे कुछ इंफर्मेशन बताई बेसिकली केरगीवर सेक्टर में आने के लिए आपको ट्रेनिंग करने पड़ती है मैं प्रॉपर एक institute से ट्रेनिंग करने परती है जो कि डेली में है कैविक जायोन अभीवा तो आप लोग यह सोच जो कि मैं caregiver and agriculture को मिक्स करी हूँ ऐसा नहीं है क्यूंकि यह information जो मिली है वो एक caregiver sector मतलब like caregiver training institute से मिली है और यह बहुत ही जादा जैन्वीन है इसलिए मैं यह बाते बता रही हूँ आपको तो पहली जो भाया ने मेरे को बताई वो लोग एक अभीवा नाम का एक institute है डेली में तो वो institute ने पोस्ट किया था कुछ दिन पहले about agriculture sector और तो मैंने भाया को बोला कि like agriculture sector के बार में आपको क कुछ पता है तो मेरे साथ शेयर कर सकते हो आप तो मैं यही यही बाते आपको बताने वाली हूँ अभीवा राजेंद्रनगर में एक केर गीवर ट्रेनिंग इंस्टिटूटे और यह बहुत ज्यादा जैन्वेन इंस्टिटूटे आप लोगों ने मेरे को एजेंट के बार एजेंसी अग्रिकल्चर सेक्टर वालों को ले के आ रही है यह बात मुझे नहीं पता थी लेकिन जैसे मुझे पता चली वैसे मैंने ब्लॉग बनाया आप लोगों के लिए और जब मैंने भाया से पूछा तो भाया ने बोला कि उन्होंने बस दो चीजे पूछी थी एक थ आपके पास mandatory एक certificate होना चाहिए गवर्मेंट से issue किया हुआ कि आपको एग्रिकल्चर डिपार्ट्पेंट में experience है या fit training का कुछ है वो certificate आपके पास mandatory होना चाहिए and the third thing is PCC police clearance certificate यह मैंने खुद से बोला है क्योंकि यह बहुत ही important है क्योंकि caregiver में तो चाहिए ही चाहिए लेकिन आप किसी भी foreign country में काम करने के लिए जाओगे तो पहले जहां पे आपने काम किया था like आप आपने suppose आपने दुबबई में काम किया या अबुदाभी में काम हाका एक police credit certificate चाहिए तो मैंने आपको तीन चीजे बहुत अच्छी से clear कर दी एक agency के बारे में बता दिया एक costing के बारे में बता दिया and एक जो है वो PCC के बारे में बता दिया and mandatory certificate चाहिए तो मैंने सबसे important बात जो थी agency agency के बारे में बता दिया ओल राजेंदर नगर में situated अभीबा तो आप उसे google भी कर सकते हो तो वो आपको exactly direction बता देगी and add direction भी बता देगी and साइट से इसका facebook page भी है पता ने and यह बहुत ही जादा जैन्मीन है तो मैं आपको सारा details नहीं बता क्योंकि अगर आप खुझ से जाओगे वहां पे या फिर आप वहां पे contact करोगे किसी से तो वहां से आपको सारी information मिल जाएगे and it will be very helpful for you कि आप खुझ से जानो ना की मतलब like मैं जितना बोल रही हूं वो enough नहीं होगा आप लोगो के लिए क्योंकि वो लोग ज्यादा अच चाहिए या फिर आप ऐसे आ सकते हो the way of coming मैं आप कैसे आ सकते हो लेकिन आपको जो documents चाहिए या फिर medical हो गया caregiver में आने के लिए तो मैं आपको details में सब कुछ बता सकती हूँ कि training क्या कैसे करना है medical कहां पर even I can give you the addresses कहां पर कैसे होता है और मैं वो करूंगी लेकिन दूसरे ब्लोग में क्योंकि ये ब्लोग लंबा हो जाएगा तो मैं क्या बोल रहे थी कि अगर आप लोग खुछ से पूछोंगे तो वो बहुत अच्छी बात होगी क्योंकि मैंने आपको जो important बात थी agency आप पूछ रहे थे agent agent तो मैंने agency के बा रहे हूं वो भी लाइक आप लोगों को समझ में आ रही होगी लेकिन वो लोग जो है वो लोग explain करेंगे अच्छे से कि आपको ये documents चाहिए इतना time period कर वो visa process में लगेगा ये होगा तो ये सब बाते आप खुछो तो अच्छी रहेंगी agency हो गया ठीके अगर आप नहीं भी कि मैं contact number share कर रहे हूं उनका तो आप मैं website बता रही हूं आपको google में आप search कर सकते हो और वहाँ पर एक ma'am है तो वो ma'am से भी आप पूछ सकते हो and this is very genuine क्योंकि मेरी जो sister-in-law है वो भी recently यही agency से आई है लेकिन caregiver sector में आई है तो इसलिए ये agency बहुत बहुत ज़ादा जेन् and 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 मैंने सारी information बता दिया आपको costing बता दी most importantly agency के बारे में बता दिया कि आप कैसे try करोगे and PCC बता दिया and passport भी आपके पास होना passport तो होना जरूरी है लेकिन passport पे भी में बता दू कि like अगर आपका expire होने वाला है तो आप सायच से apply ने कर सकते हो क्योंकि caregiver में आपके पास minimum two years का होना चाहिए validity ऐसा कुछ है ऐसा कुछ था जब मैंने try किया था अब भी तो नहीं पता लेकिन हाँ अगर आपके पास सिफ एक साल का है या फिछे मैंसी हो गया and costing हो गया and क्या बता है मैंने mandatory certificate होना चाहिए minimum three years का कि आपने training के हुआ है या फिर मतलब लग आपका experience है क कोई भी government sector में तो यह चीज होना बहुत ज्यादा जरूरी है and and फिर अगर आप agriculture sector में आ रहे हो तो मैं आपको डरा नहीं रही हूँ यह मैंने खुद देखा हुआ है and पहले जहां मैं काम करती थी यह ऐसे सुनी-सुनाई बाते में नहीं बोल रही हूँ यह एकदम से मैंने खुद से देखा हुआ बात बोल रही हूँ जो मैं पहले काम करती थी मैं पहले मुशाब में काम करती थी and इस्राइल में मुशाब and यह फिर की बूद्स यह सब जगाओं को विलेज एरिया को यह सब नाम से बुलाया जाता है तो पहले मैं मुशाब में काम करती थी मतलब विलेज एरिया में काम करती थी, तो वहाँ पर मैंने बहुत सारे थाइलाइन, थाइलाइन के लोगों को देखा एगरिकल्चर सेक्टर में, वहाँ पर एक छोटा सा घर दिया जाता है उन लोगों को, और फिर वो बिल्कुल फिल्ड के पास होता है, तो मतलब लाइक डिस्ट अगर मैं सीरियस बात भी बोलती हूं, तो मेरे फेस में अचानक से स्मायल आ जाती है, पता ने, मैं मैं एक हस्मुक सा फेस है, कि मैं हमें सा हस के बाते करती हूं, इसलिए अगर मैं सीरियस बाते भी कर रही हूं, तो वह आटोमेटिकली हसी आ जाती है, तो डोंट टेक इस सिरिएसली मेरे हैज को, भी देखो हाश della होट बात मिकंद लेकिन वह श्री वह रहे ह्लियन अर की तब की शाधा सिरियस बात है पहले मैं जा इंड हना काम करती थी वह बॉर्डर एरिया के पास था लेकिन वह गाह स्वार था लेकिन वहां पर भी यह वहां पर ने यहाँ पर अपर हमारा गाउँ पर थी तो आप सब को भी पता है फिल्ड तो जहां पर आप उगाऊँ गे वगेरा वो तो सहर में ने होगी वो तो गाउँ में ही तो गाउँ एडिया कहां पड़ता है बॉर्डर में पड़ता है तो mentally जो है आप लोग अच्छे से प्रिपेर ह कि आप लोग बॉडर एरिया में जाने वाले हो क्योंकि देखो अगर मैं आप लोगों को बता है तो सालरी इतना है यहां पर ऐसे मज़े तो यह सब सोच के आप लोग हां कि आना है लेकिन उसका कुछ डॉबैक्स भी होता है तो पॉजिटिव के साथ नेगेटिवनेस भी होत लेकिन लेकिन वो जो अग्रिकल्चर वाला एरिया है वो बॉडर में पड़ेगा और केरगीवर का आप कहीं पे भी कर सकते हो केर्गीवर बॉडर एरिया में भी कर सकते हो सिटीज में भी कर सकते हो लेकिन अग्रिकल्चर आप सिटीज में ने कर सकते हो अग्रिकल्चर के थोड़ा बहुत useful लगा and मैं इतनी सारी details नहीं बता रही हूँ आप लोगों को agriculture से लेके क्यूंकि मैंने आपको agency के बारे में ही बता दिया agency के बारे में ही बता दिया तो आप लोग वहाँ पे पूछो क्यूंकि वहाँ पे आपको अच्छा feedback मिलेगा अच्छा answers मिलेगा and फिर मैंने भी बता दिया ऐसा नहीं कि मैंने ऐसे फालत में ब्लॉंक बनाया मैंने भी बताया कि हास costing वगेरा इतनी इतनी लगेगी and mandatory certificate लगेगे पासपोर्ट and PCC लगेगे लेकिन agency आप लोग इतने दिनों से पूछ रहे थे न agency बात करा हो agency लो अब agency के बार में बता दिया मैंने अब वहाँ पे जाके call करो या फिर आप text भी कर सकते हो and thank you guys and please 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 comment करना कि like ये video आपको useful लगी या नहीं लगी क्योंकि मेरे को feedback मिलेगा तो अगर मुझे कुछ information मिलेगा तो मैं obviously आप लोग के साथ share करूँगी agriculture sector में क्योंकि मैंने और दो तीन friends को पूछा हुआ है अगर वो लोग कुछ information देंगे तो मैं आप से share करूँगी लेकिन the most important thing is आपको जब agency ही मिल गई है तो you can contact them है ना तो इसी के साथ bye guys and all the best अगर आप लोग agriculture में ट्राइ कर रहे हो and caregivers में ट्राइ करने वाले के लिए मैं अलग से ब्लॉग बनाऊंगी and construction के बारे में भी मैं पूछ के आपको बताऊंगी and see you guys bye